दोस्तों, आज हम बनाएंगे साबूदाना के एकदम क्रिस्पी और कुरकुरे पकौड़े। और ये पकौड़े बनाने के लिए ना ही आपको साबूदाना भुनना है ना भिगोना है, फटाफट बनके तैयार हो जाते हैं। सिर्फ सात से दस मिनट का टाइम लगता है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ sabudana pakoda. और मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा। यहाँ पे मैंने लिया है हाफ कप साबूदाना। साबूदाना कई तरह के आते हैं। एक साबूदाना बड़े वाले आते हैं जो इससे बड़े होते हैं, उससे नमकीन वगैरह यानी फ्राई करने के काम में आता है वो। और एक इससे भी महीन दाने आते हैं और ये मीडियम साइज का है और इसी से sabudana khichdi या sabudana vada पकोड़े बनाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम डाल देते हैं साबूदाना को मिक्सर जार में और इसका पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमने साबूदाना को पीस लिया है। जैसे चावल का आटा होता है, हल्का सा दरदरा है, ये बहुत बारीक पीस के तैयार नहीं होता है, हल्का दरदरा ही रहता है। तो ये देखिए, इसे हमने पीस लिया। अब इसे पीसने के बाद हम इसमें आलू को भी डाल के पीस लेंगे। तो चलिए, एक आलू हमने छिल के पानी में डाल के रखा है ताकि आलू काले ना पड़े। ये देखिए, मैंने क्वांटिटी अपने हिसाब से रखी है। आपको ज़्यादा बनाना है तो दो आलू ले सकते हैं, एक कप साबूदाना ले सकते हैं, जैसे चाहें वैसे घटा या बढ़ा सकते हैं। अब हम आलू को कट कर लेंगे। कट करके इसमें आलू को डाल देंगे। आप सोच रहे होंगे कि आलू और साबूदाना को एक साथ क्यों नहीं पीस सकते, पर आलू और साबूदाना को एक साथ पीसेंगे तो साबूदाना का पाउडर नहीं बनेगा। पहले पीस लेंगे तो साबूदाना अच्छे से पीस जाएगा, आलू के साथ नहीं पीस पाएगा। आलू को महीन कट करिएगा इस तरीके से। ये देखिए, अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक और थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे, जिससे ये अच्छे से पिस जाए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने यहाँ पे हरी मिर्च डाल दी है, एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डाला है। आप चाहें तो अदरक को महीन कट करके भी डाल सकते हैं या फिर ग्रेट करके डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद हम डाल देंगे सेंधा नमक। ये व्रत वाला नमक है, आप अगर ऐसे इस रेसिपी को बना रहे हैं तो सिंपल नमक में भी बना सकते हैं। हाफ कप ही हमने पानी भी इसमें ऐड कर दिया है। ढक्कन लगाएंगे और इसे रुक रुक के चलाएंगे और इस तरीके से महीन पीस लेंगे। एक आध आलू के पीस आते हैं तो कोई बात नहीं, वो भी पकोड़े में अच्छे लगते हैं। ये देखिए, इस तरीके से मैंने पीस लिया है। अब इसे एक बॉल में निकाल लेंगे। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए, ये रेसिपी फटाफट बनके तैयार होती है और आप बिना व्रत के भी इसे बना सकते हैं। बहुत ही चटपटी होती है। और अब हमने डाल दिया है धनिया। तो बारीक कटी हुई धनिया डाल दी है, हरी धनिया। आप व्रत में नहीं बना रहे हैं तो इसमें ढेर सारे मसालों का यूज कर सकते हैं, पर बिना मसालों के ही इस तरीके से बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। दस मिनट के लिए ढक के छोड़ दिया था। दस मिनट के बाद देखिए ठीक हो चुका है, क्योंकि जो साबूदाना है ना, वो जो पानी है उसको अच्छे से सोख लेता है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये थोड़ा सा गीला हो जाए। ये देखिए, पानी बहुत ज़्यादा एक बार में मत डालिएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। जैसे पकौड़े का बैटर बनता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से बना लीजिएगा। और ये देखिए, यहाँ पे इस तरीके का हो गया है। हाथों से भी हम मिला ले रहे हैं अच्छे से। ये देखिए, यहाँ पे हमने इसे बहुत अच्छे से मिला दिया है। अब हाथों को धो लेंगे और धोने के बाद पकौड़ा तलना शुरू करेंगे। ये देखिए, मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ। इस तरीके से छोटे छोटे से पकौड़े बनाइएगा। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे हमने रखा है ऑयल। आप ऑयल और घी कुछ भी ले सकते हैं, व्रत में जो भी खाते हैं उसे ले सकते हैं। नवरात्रि का व्रत चल रहा है, आप इसमें एक बार तो इसे जरूर बनाइएगा। पूरे दिन आपको भूख नहीं लगेगी। एक बार खाने के बाद बड़े से बच्चे सब खुश होके खाएंगे। और ये देखिए, इस तरीके से खूब अच्छे से गर्म किया हुआ तेल है, उसमें हम डाल रहे हैं। छोटे छोटे यहाँ पे मैं डाल रही हूँ पकौड़ों को, आप चाहे थोड़े बड़े बना सकते हैं। साबूदाना बहुत स्टिकी होता है तो पकौड़े थोड़े कम ही डालिएगा और थोड़ा सा दूर दूर डालिएगा ताकि ये आपस में चपके नहीं। ये देखिए, और ये अगर आपस में थोड़े बहुत चपक भी जाते हैं तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, वो धीरे धीरे जब आप पलट के इधर इसे फ्राई करेंगे तो एकदम अलग अलग हो जाएंगे। ये देखिए, अब इस तरीके से मैंने सारा डाल दिया है, आप देख पा रहे होंगे। इस तरीके से डालने के बाद और तुरंत हम इसको पलटेंगे नहीं, थोड़ी देर तक इसी तरीके से छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से एक तरफ से फ्राई हो जाए। और जब एक तरफ से फ्राई हो जाएगा अच्छे से तभी हम इसे पलट लेंगे। तो बस अब यहाँ पे सारे पकौड़े हमने लगभग डाल दिए हैं और थोड़ी देर तक इसे इसी तरीके से पकने दूंगी और थोड़ी देर के बाद ही इसे हम पलट लेंगे। आप देख पा रहे होंगे एक साइड से बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसे पलट लेती हूँ। आपको लग रहा होगा कि ये स्टिकी हो चुके हैं, पर नहीं, थोड़ी देर के बाद ही ये सारे अलग-अलग हो जाएंगे जब दूसरे साइड से फ्राई कर देंगे तो। ये देखिए, अब अलट पलट के अच्छे से इस तरीके से चलाते हुए फ्राई करेंगे। जब आप कभी साबूदाना भिगोना भूल जाते हैं और आपका व्रत है, साबूदाने की recipe बनानी है, तो फटाफट इस recipe को बना लीजिएगा, बहुत ही लाजवाब बनती है और इसके लिए अलग से कोई तैयारी करने की जरूरत नहीं है। ये देखिए, यहाँ पे हमने इस तरीके से निकाल लिया है। अब आप देख पा रहे होंगे कलर भी चेंज हो गया है, बहुत प्यारा कलर आया है और एकदम कुरकुरे और क्रिस्पी बनके तैयार हुए हैं। अब मैं स्ट्रेनर पे इस तरीके से निकाल रही हूँ ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है दोबारा से कढ़ाई में गिर जाए। ये देखिए, सेम प्रोसेस से सारे एक साबूदाने को हम इसी तरीके से तल लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे पकोड़े बनके तैयार हैं। मेरी ये recipe आप कहाँ से देख रहे हैं और मेरी recipe आपको कैसी लग रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, मेरी recipe आपको ज़रा सी भी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।
जाके नीचे से दवाई ली कमर दर्द।
मिलते हैं नई recipe के साथ। Bye bye.